नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आशा है आप सभी स्वस्थ होंगे। आइए आगे बढ़ते हैं, इस हथेली का Analysis करते हैं। दोस्तों, ये जातक छब्बीस साल का है, गरीब घराने में जन्म लिया है। जन्म से लेके Graduation तक ये किराए का मकान में रहता है। हालांकि अभी ये अपना घर बना चुका है, रहने लायक एक घर बना लिया है। भाई और बहन के साथ ये ज़िंदगी जी रही है। आइए इनके हथेली का Analysis करते हैं। ये है जीवन रेखा दोस्तों, ये है मस्तिष्क रेखा और ये हृदय रेखा। हथेली का मुख्य रेखाएं जो भी है बहुत सही है, अच्छा है, सुंदर है, कटी फूटी नहीं है। जीवन रेखा जो है इनको आयु को दर्शाता है। इनका आयु लगभग 85 टू 90 इयर्स है। मस्तिष्क रेखा जो है बहुत बढ़िया है, चंद्र पर्वत को पहुंचा है। साथ में जो हृदय रेखा है ये आकर शनि पर्वत तक खत्म हुआ है। मुख्य रेखाएं जो भी है स्पष्ट है, बहुत सुंदर है, अच्छा है। आइए आगे बढ़ते हैं। नौ ग्रहों का विश्लेषण करना है। बारीक बारीक से हर ग्रहों का विश्लेषण करेंगे, विस्तार पूर्वक जानकारी आपको देंगे। आइए चलते हैं। ये बृहस्पति पर्वत है, थोड़ा सा ये दबे हुए हैं। साथ में इनके बृहस्पति की उंगली जो है ये शनि की ओर झुका है। धर्म में इनका मन उतना लगता नहीं है। साल में कभी कभार मंदिर जाता है। धर्म के प्रति उतना रुचि नहीं है, क्योंकि बृहस्पति की उंगली जो है शनि की ओर झुका हुआ है, इसलिए इसको ये दर्शाता है दोस्तों। वैसे बृहस्पति में भी शुभ लक्षण है, आप देख पा रही है। ये एक क्रॉस का सीन है। एक ऐसा उम्र इनके पास आएगा जब ये मंदिर तक खुद ब खुद चला जाएंगे, दान पुण्य करेंगे। साथ में अभी इनके पास सेविंग्स जैसा कोई ये इशू बन रहा है ज़्यादातर, क्योंकि ये हाथ में देखिए आप, शनि और गुरु के बीच थर्ड पर्व में गैप बना हुआ है। हाथ में जो भी इनके पास पैसा आता है वो पैसा फटक से खर्च भी हो जाता है। मान के चलिए इनका बृहस्पति जो है थोड़ा सा दुर्बल है। तो अभी आइए शनि की ओर चलते हैं। शनि की उंगली पहले देख लेते हैं। ये तो पूरा सीधी है, बिल्कुल बढ़िया है, अच्छा है, स्वस्थ है।
शनि की पहली उंगली का पर बहुत बढ़िया है, दूसरा भी सही है, तीसरा भी सही है। एक अच्छा लक्षण भी दिख रहा है कि ये जो सेकंड पर में बड़ा सा ये वो देख रहा है, ये आंखों की जैसा, ये शुभता में और ज़्यादा बढ़ोतरी देता है। साथ में दोस्तों ये जो फेट लाइन है इसे भाग्य रेखा बोलते हैं, इसे नसीब रेखा बोलते हैं। ये भी बिल्कुल बढ़िया है। देखिए त्रिशूल नामा जैसे बन रहा है। एक शाखा जो है बृहस्पति की ओर जा रहा है, एक शाखा जो है सूर्य की ओर जा रहा है और एक शाखा जो है शनि पर्वत के नीचे है। तो शनि जो है, सैटर्न जो है, इनके लिए शुभ है, अच्छा है। आइए अभी सूर्य की ओर चलते हैं। पहली उंगली देख लेते हैं। सूर्य की पहली पर जो है बहुत बढ़िया है, दूसरा भी सही है, तीसरा भी सही है। साथ में दोस्तों देखिए, आप देख पा रही है शनि की पर्वत की ओर अगर नज़र डालेंगे तो आपको ज़रूर दिखाई देगा सूर्य की रेखा जो है बिल्कुल अच्छी तरह से बना हुआ है। साथ में एक त्रिभुज भी बना हुआ है दोस्तों, देख पा रही हैं आप। तो इस हिसाब से इनका सूर्य भी बहुत बढ़िया है। अगर ये गवर्नमेंट जॉब के लिए अप्लाई करेंगी तो ये गवर्नमेंट जॉब ज़रूर कर सकते हैं। साथ में दोस्तों इनके सहायक के लिए बुध पर्वत की ओर चलते हैं। पहले पहले इनके उंगली की ओर चलते हैं। यह पहली पर, यह दूसरा पर, यह तीसरा पर। पहली पर जो है बहुत लंबी है। साथ में अनामिका उंगली यानी सूर्य की उंगली का पहली पर तक ये पहुंच गया है, क्रॉस करके चला गया है, देख पा रहे हैं दोस्तों। तो ये गवर्नमेंट नौकरी ज़रूर कर सकते हैं, सरकारी नौकरी ज़रूर कर सकते हैं दोस्तों। में सूर्य और बुध की युति बनता है, ये युति जो है इनका बन रहा है दोस्तों, देख पा रहे हैं आप, बहुत सही है हद तक। लेकिन बुध का पर्वत जो है थोड़ा सा दबा हुआ है, ना ज़्यादा उठा हुआ है, लेकिन थोड़ा सा दबा हुआ है। जो इनका तर्क शक्ति है उसमें थोड़ा उनको कमी लाता है। घर का बड़ा बेटा है ये जातक, भाई भी है और बहन भी है। सारा जिम्मेदारी इनके कंधों के ऊपर है। ऐसा वक्त आएगा ये कामयाबी ज़रूर हासिल करेगा। इनका भाई अभी पढ़ाई कर रहा है, बहन भी पढ़ाई कर रहा है। बहन का जिम्मेदारी भी है, शादी करवाना है। माता पिता भी साथ में है, जीवित है, अच्छा है, स्वस्थ है। इनका पिताजी भी बहुत मेहनत करके इनको आज पढ़ा लिखा तो ज़रूर दिया है। साथ में दोस्तों ये अपने अंकल के साथ जुड़ करके अभी बिजनेस में लगे हुए हैं।
साथ में दोस्तों देखिए, ये इनका पहला मंगल और ये दूसरा मंगल, ये हल्का हल्का थोड़ा दबा हुआ है। इनका स्वभाव जो है थोड़ा चिड़चिड़ापन है, फटक से गुस्सा आता है, लेकिन किसी दूसरे को आगे ये बयान नहीं करते हैं गुस्से को। दूसरा आदमी को पता ही नहीं चलता है कि ये अंदर ही अंदर गुस्सा कर रहा है। साथ में दोस्तों देखिए, इनका चंद्र पर्वत बहुत बिल्कुल बढ़िया है, दाग धब्बे भी नहीं है, बहुत सुंदर है, स्वस्थ है। साथ में दोस्तों आप देख पा रही है, ये जो रेखाएं निकल के, के जा रहे हैं, इसको आप भाग्य रेखा बोलते हैं, इसको नसीब रेखा बोलते हैं, इसको फेट लाइन बोलते हैं। ये जो है मून पर्वत से निकला है, यानी कि इनका नसीब जो है शादी की बाद ही उज्जवल होंगे और दोस्तों के मदद से ये उन्नति प्रगति कर सकते हैं। फाइनेंस के लिए इनका सुविधा होंगे। चंद्र पर्वत से निकला हुआ फेट लाइन यानी भाग्य रेखा ये दर्शाता है किसी ना किसी दूसरे आदमी आदमी के साथ ये इसको हेल्प मिलता है, उसी हेल्प हेल्प को लेकर के ये आगे बढ़ सकते हैं। इस हथेली में खास खास रेखाएं हैं जो अभी हम आपको बताएंगे। दोस्तों देखिए, इनका शुक्र पर्वत भी बहुत बढ़िया है, ना ज़्यादा दबा हुआ है ना ज़्यादा उठा हुआ है, बिल्कुल बढ़िया है। ना आड़ी रेखाएं हैं, जो रेखाएं हैं ये ऊर्ध्व रेखाएं है। देखिए दोस्तों, ये बारीक बारीक सी रेखाएं जो है ये ऊर्ध्व रेखा है। तो इस हिसाब से इनका शुक्र जो है बहुत बढ़िया है। पैंतीस साल के बाद तो इनका प्रगति बहुत जम के होने वाला है, क्योंकि शुक्र इनका बलवान है। सुख सुविधा में बढ़ोतरी करेंगे, भोग विलास भी ये बढ़ोतरी करेंगे, घर बाड़ी गाड़ी जमीन इत्यादि ये भी ले सकते हैं। इनका नसीब ने ईश्वर अल्लाह ने प्रोवाइड किया हुआ है। किसी भी इंसान का नौ ग्रह कभी भी अच्छा नहीं होता है, कोई एक दो ग्रह जो है खराब परिस्थिति में रहता है। जैसे कि इस बंदे का बृहस्पति थोड़ा सा खराब है और थोड़ा बुध भी खराब है, लेकिन इनका मंगल भी सही है, इनका चंद्र भी सही है। साथ में दोस्तों ये शुक्र भी बहुत हद तक सही है, साथ में दोस्तों सूर्य भी सही है, साथ में बहुत हद तक शनि भी सही है। अभी अंगूठा की ओर चलते हैं। अंगूठा में ये यव का चिन्ह तो बना नहीं है, अगर जिस समय ये बन जाएगा तब तो इनको सिक्स सेंस भी बहुत मजबूत होंगे। शिक्षण मजबूत होएगा तो इनको बिजनेस के लिए बहुत सही रहेगा। बिजनेस में बहुत बढ़िया बढ़िया आइडिया ले पाएंगे। मुनाफा कहाँ ज़्यादा करवाना है वहाँ पे इन्वेस्ट करके ये मुनाफा भी बहुत ज़्यादा कर सकते हैं। इस तरह से धन अर्जित कर सकते हैं। ये एक समय ऐसा आएगा इनका टोटली जो है गरीबी रेखा जो है टोटली ख़त्म होएगा। क्योंकि देखिए दोस्तों, ये शुक्र पर्वत से, ये शुक्र मतलब लाइफ लाइन से एक रेखा निकल करके यहाँ बुध की ओर दिख रहा है। हालांकि ये मस्तिष्क रेखा को टच नहीं किया हुआ है। अगर जिस समय ये टच करेंगी उस समय इसका इनका भी ये सेविंग्स ज़रूर बनेंगे। साथ में दोस्तों ये छोटा सा त्रिभुज भी बन जाएगा और साथ में ये रेखा अगर और आगे निकल जाएगा ये एक बड़ा सा त्रिभुज बन जाएगा। हालांकि दोस्तों ये अभी लगे नहीं है, लेकिन स्टार्ट हो रहा है ज़रूर। एक समय ऐसा आएगा इनके पास हर दुनिया का सुख सुविधा इनके पास मौजूद रहेंगे। औलाद सुख के लिए भी देखा गया है, दो संतान इनके भाग्य में है, दो बच्चे के ये पिता ज़रूर बनेंगे। साथ में दोस्तों एक चीज़ और है, ये देखिए हृदय रेखा और ये मस्तिष्क रेखा, साथ में एक तो रेखा ऐसे निकल करके हृदय रेखा से आ करके मस्तिष्क रेखा को क्रॉस किया है। साथ में ये भाग्य रेखा जो है ये शनि पर्वत की ओर तो जा तो रहा है, लेकिन ये बीच में देखिए एक क्रॉस का सीन बना हुआ है। जो क्रॉस का सीन बनते हैं उसका फल में बहुत ही बहुत ज़्यादा होता है, तीन गुना होता है दोस्तों। तो दोस्तों ये ऊपरी त्रिभुज बन गया और ये नीचे की ओर एक त्रिभुज बन गया, दो त्रिभुज बना हुआ है। साथ में दोस्तों इनको अट्ठाईस उनतीस साल के बाद लॉटरी की जैसे धन लाभ होएगा। या तो हो सकता है अपने दोस्तों से ऐसा एक काम करेगा जिस काम में इनको बढ़ोतरी बहुत ज़्यादा होगा, इनकम ज़्यादा होगा। या हो सकता है इनका जहाँ जहाँ भी रिश्ता लगेगा शादी विवाह के मामले में, वहाँ में वहाँ में इनका औरत जो है करोड़पति हो सकता है, जो अचानक से धन दौलत इकट्ठा ये पा सकते हैं। साथ में दोस्तों ये प्रगति की रेखा आप देख पा रही है, ये जीवन रेखा से उठ करके ये मस्तिष्क रेखा को जिस जिस क्षेत्र में जिस ग्रह को ये देख रहा है उस उस एज में इनको बढ़ोतरी ज़रूर मिलेगा और धन दौलत ये प्रोवाइड करेगा। साथ में हल्का सा ये रेखा भी आ करके यहाँ तक पहुँचा हुआ है, यानी कि हृदय रेखा को टच करके दो रेखा इनके भाग्य रेखा बना हुआ है, यानी कि इनकम के जरिया जो है इनका शायद हो सकता है एक समय में दो इनकम इनका गुजरा होगा। और साथ में दोस्तों इनका फाइनेंशियल जो भी कंडीशन अभी बने हैं वो कंडीशन बिल्कुल ही मिट जाएगा। साथ में एक एज में ये घर भी बना सकते हैं दोस्तों। ये देखिए, ये देखिए जीवन रेखा में अगर त्रिभुज बने हैं तो इसको घर, इसको घर का और भी इशारा करता है। ये घर एक अच्छा बनवा सकता है। जीवन रेखा में अगर त्रिभुज बने हैं तो उसका अर्थ ये है ये बाद में अच्छा एक मकान बना सकता है, बंगला बना सकता है, घर बना सकता है। साथ में सहायक ये मंगल रेखा भी है, आप देख पा रही हैं। जो भी अभी मुश्किल वक्त इनका चल रहा है वो मुश्किल वक्त में ये मंगल रेखा इनको काम आएगा। अगर मंगल रेखा प्रबल हो तो ईश्वर अल्लाह का ही वरदान होता है, रहमान करम इनके नीचे रहता है, सत की छाया में ये रहते हैं दोस्तों। अभी हमने बताया कि इनके लिए जो है प्रगति की मार्ग ही दिखाई दे रहा है, क्योंकि शुक्र की ओर एक दो आड़ी रेखा के सिवा सब जो है ऊर्ध्व रेखा है। ये देखिए दोस्तों, यानी कि आड़ी रेखा कम है, ऊर्ध्व रेखा ज़्यादा है, यानी लॉस कम होगा, लाभ ज़्यादा होगा, क्योंकि ये ज़मीन से जुड़ा हुआ आदमी है। पैदाइशी किराए के मकान से लेकर Graduation तक ये किराए के मकान में रह चुका है, तो इन इनसे बेहतर और कोई दूसरा आदमी इस, इस मामले में पता नहीं है कि ये किस मुश्किल वक्त से ये गुजरा है। इनको भली भांति पता है कि किराए का मकान में रहने से क्या होता है, क्या सुख सुविधा मिलता है, ज़िंदगी जीने के लिए क्या परिस्थिति में सामना करना पड़ता है, ये सब भली भांति इनको याद है। अभी मणिबंध की ओर आइए, देखिए तीन रेखा स्पष्ट बना हुआ है दोस्तों। ये देखिए ऐसे करके तीन रेखा बना है। ये बिल्कुल ही शुभ है, बिल्कुल शुभ है, बहुत हद तक सही है, अच्छा है। साथ में दोस्तों देखिए राहु की क्षेत्र भी बिल्कुल बढ़िया है, केतु की स्थान भी बहुत बढ़िया है दोस्तों। आप देख पा रहे केतु के स्थान में दोस्तों देख पा रही है एक सिंबु, ये देखिए जीवन रेखा और यहाँ से आकर के यहाँ लग करके एक मतलब मच्छी की सीन बन रहा है। तो ये जीवन में हर मुश्किल को मिटा करके सुख सुविधा में ये परिणत करेंगे। एक समय ऐसा आएगा इनके पास धन दौलत सुख सुविधा मान सम्मान प्रतिष्ठा ये सब कुछ इनके पास रहेंगे दोस्तों। अगर आपके हाथ की हथेली में भी ऐसा रेखाएं है तो इसका अर्थ यही होता है दोस्तों। आशा करता हूँ आप इस वीडियो को अगर पसंद करते हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करवा दीजिएगा, लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए, साथ में दोस्तों एक अच्छा सा कमेंट भेज दीजिए, क्योंकि हम आस लगा के बैठा है कि आपका एक प्यारा सा कमेंट मिलेगा तो हमारा लिए अच्छा होता है दोस्तों। अगर आपका हथेली का भी Analysis करवाना है तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर पड़ा है, व्हाट्सएप कीजिए, कॉल कीजिए। हमसे जितना हो सकता है हम आपका हथेली का Analysis करवा देंगे। तो दोस्तों अभी विदा लेते हैं, ईश्वर से अल्लाह से कामना करते हैं आपके मन में जो भी इच्छाएं हैं अल्लाह ईश्वर आपका ज़रूर कबूल फरमा। नमस्ते, जय हिंद।